आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
कांच के गुटके के पृष्ठ पर प्रकाश किरण 45 डिग्री कोण से आपतित होती है। यदि पार्श्विक विस्थापन प्रति इकाई मोटाई के लिए एक बटा रूट तीन मीटर उत्पन्न होता है, तब उत्पन्न अपवर्तन कोण है। ए ऑप्शन टेन इनवर्स रूट तीन बटा दो, बी ऑप्शन टेन इनवर्स एक ऋण रूट दो बटा तीन, सी ऑप्शन साइन इनवर्स एक ऋण वर्गमूल दो बटा तीन, डी ऑप्शन टेन इनवर्स वर्गमूल के अंदर में दो बटा रूट तीन माइनस एक। देखिए दोस्तों, इसमें बोला क्या जा रहा है कि कांच का एक गुटका है दोस्तों, ठीक। अब इसके पृष्ठ पर क्या है दोस्तों, एक प्रकाश किरण है, ठीक है, 45 डिग्री कोण पर आपतित हो रही है। तो यहाँ पर ये जो आई है इसका आपतन कोण हो गया दोस्तों। आई हमारा कितना दिया है, 45 डिग्री दिया है, ठीक है। ये चित्र में आपको दिखाई दे रहा है, ये ए बी सी डी मान लीजिए दोस्तों, ए बी सी डी कांच का गुटका है, ठीक है। ये प्रकाश किरण जो आपतित हो रही है, ठीक है, तो अभिलंब से जो आपतन आपतित किरण कोण बनाएगा वही आपतन कोण कहलाता है दोस्तों। तो आई बराबर पैंतालीस डिग्री है। अब इसका पार्श्विक विस्थापन प्रति इकाई मोटाई के लिए एक बटा रूट तीन मीटर उत्पन्न होता है दोस्तों, ठीक है। तो देखिए ये प्रकाश जैसे यहाँ से आपतित हुई दोस्तों, ठीक है। अब ये कांच से टकरा कर क्या हो जाएगी, अपवर्तित हो जाएगी, ठीक है। मान लो ये पी ओ है हमारा आपतित किरण है, ठीक है, और ओ क्यू को हम लोग अपवर्तित किरण मान लेते हैं। तो ये आर हमारा क्या है दोस्तों, अपवर्तन कोण है, ठीक है। अब यहाँ से देखिए ये फिर ये कांच की सतह से टकराकर फिर अपवर्तित होगी दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, ये जो है आपतित किरण जो है दोस्तों, ठीक है, और अपवर्तित किरण के बीच जो कोण बनता है उसको हम लोग विचलन कोण बोलते हैं, ठीक है। ये देखिए डेल्टा से मैंने दर्शाया है, ठीक है। और ये जो आपतित किरण है, अगर इसको हम लोग ये जो बिंदु क्यू बिंदु है यहाँ से एक लंब अगर खींचते हैं दोस्तों, ठीक है, इस आपतित किरण में, तो ये जो पार्श्व विस्थापन जो दिख रहा है दोस्तों, ठीक है, ये क्यू, इसको आप कुछ नाम दे सकते हैं दोस्तों, एस नाम दे दीजिए, क्यू एस, ये पार्श्व विस्थापन कहलाएगा दोस्तों, ठीक है, आपतित किरण का। तो इसको डी से दर्शाएं तो देखिए यहाँ पर एक संबंध हमको मिलता है डी बटा टी पर हमको क्या संबंध मिलता है दोस्तों, साइन डेल्टा बटा कॉस आर, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये जो डी बटा पार्श्विक विस्थापन है ना और बटा मोटाई, तो ये हमारा मान क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर जो प्रश्न हम दिया एक बटा रूट तीन, ठीक है, ये पार्श्व विस्थापन प्रति इकाई मोटाई कहलाएगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग मान रख देते हैं एक बटा रूट तीन, साइन डेल्टा को हम लोग क्या लिख सकते हैं दोस्तों, आई माइनस आर लिख सकते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ से ये पूरा हमारा क्या है दोस्तों, ये इसको अगर आगे बढ़ाएंगे तो पूरा आई है, आई में से आर घटा दूंगा तो डेल्टा मिल जाएगा, और नीचे हमारा कॉस आर। अब इसको क्या लिख सकते हैं दोस्तों, साइन आई कॉस आर ऋण।
साइन आर कॉस आई ऐसे लिख सकते हैं, बटा कॉस आर। अब देखिए दोस्तों, ये कॉस आर दोनों का लघुत्तम है ना तो अलग अलग करके इसको बटा में लिख सकते हैं ना तो साइन आई कॉस आर बटा कॉस आर करेंगे तो कॉस आर कट जाएगा, साइन आई मिलेगा माइनस, यहाँ पर साइन आर कॉस आई बटा कॉस आर, तो इसको क्या लिख सकते हैं, कॉस आई टेन आर। ठीक है दोस्तों, अब साइन आई हमारा कितना है, 45 डिग्री, कॉस 45 डिग्री, ये आर तो हमको निकालना है दोस्तों। ठीक है, तो एक बटा रूट तीन, एक बटा रूट टू ऋण एक टेन आर बटा रूट टू, इस तरीके से आएगा दोस्तों। तो यहाँ से देखिए रूट टू कॉमन लिख लेगा एक बटा रूट, तो अंदर एक ऋण टेन आर बचेगा। ठीक है, अब ये रूट टू इधर चला जाएगा तो रूट टू बटा रूट तीन हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो एक ऋण टेन आर, तो टेन आर बराबर हमारा क्या हो जाएगा, एक ऋण रूट टू बटा रूट तीन। ठीक है, तो आर बराबर हमारा क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स एक ऋण रूट टू बटा रूट तीन। तो यही हमारा अपवर्तन कोण हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन चेक कर लेते हैं, तो देख लीजिए दोस्तों कौन सा ऑप्शन आ जाएगा हमारा, ये बी ऑप्शन। ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।